Hi friends, welcome to BrainiacIAS. आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारी न्यू सीरीज़ जिसमें हम बायो NCERT से कवर करेंगे फॉर यूपीएससी एंड अदर पीसीएस। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है नाइन्थ क्लास की बुक साइंस की। ये फर्स्ट चैप्टर है बायोलॉजी का, the fundamental unit of life, और जिसे हम सेल भी कह सकते हैं। तो चलिए समझते हैं। देखिए, सबसे पहले सेल को समझते हैं, ये सेल है क्या। सबसे पहले सेल की जो डिस्कवरी की गई है ये की थी रॉबर्ट हुक ने। ये ऐसे पहले पर्सन हैं जिन्होंने सेल को देखा था। इन्होंने देखा, जाना कि ऐसा कुछ होता भी है। और ये इन्होंने किस में फाइंड किया? ये इन्होंने कॉर्क में। बेसिकली कॉर्क क्या होता है, जो पेड़ की छाल होती है, इसी से हमें ये कॉर्क प्राप्त होती है, उसको बार्क ऑफ द ट्री भी कह सकते हैं। ये सिक्सटी सिक्सटी फाइव में बेसिकली क्या, इनका एक सेल्फ मेड माइक्रोस्कोप था, उसमें ये अपना काम कर रहे थे। काम करते वक्त उन्होंने देखा कि कुछ हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर बना हुआ है जो कि इन्होंने पहले तो कभी नहीं देखा। तो इन्होंने सोचा ये क्या है, और इन्होंने डिस्कवर किया। उस टाइम पे तो इनको नहीं पता था कि इन्होंने क्या डिस्कवर किया, बस इन्होंने इसका नाम रख दिया Robert Hooke call this boxes cell. Cell एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है little room, a tiny space. Okay, चलिए इसको रब करते हैं और आगे बढ़ते हैं। बेसिकली उस टाइम पे ये इतनी इनसिग्निफिकेंट और इतना बड़ा इम्पोर्टेंट इंसिडेंस नहीं हुआ करता था, बट ये अब के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसी से हिस्ट्री ऑफ साइंस रिलेट करता है, जिससे जब इसको सेल कहा गया to describe these unit being, जो कि आज भी इसको यूज़ करते हैं, उन्होंने नाम दिया था सेल, जो कि आज तक यूज़ होता चला आ रहा है। अब जानते हैं सेल के बारे में, सेल क्या होती है, इसके शेप्स होते हैं, ये कहाँ से आती है, ये क्या है। तो बेसिकली सेल क्या है? Cell is the fundamental unit of organism on life. Basically the cell is fundamental unit of life. Sorry for the handwriting, I know कि इतनी क्लियर नहीं है और अच्छी नहीं है, बट आई होप आपको समझ आएगा। बेसिकली अब हम आगे समझते हैं ये क्या है। What the structure means cell क्या है। देखिए, सेल बेसिकली कभी आपने वॉल देखा होगा तो ये अचानक तो नहीं बन जाती। ये बेसिकली किससे बनती है? स्मॉल स्मॉल ब्रिक से बनती है। काफ़ी सारे ब्रिक कॉन्स्टिट्यूट करके एक वॉल बनाते हैं, और यही वॉल जब पूरी बन जाती है चारों तरफ से तो ये बन जाती है टिश्यू, और we can say organ. Tissue बन के बनाता है ऑर्गन।
ओके, ये जो है एक कंपार्टमेंट, यही है हमारी सेल। कोई भी ऑर्गेनिज्म जो बना होता है बेसिकली वो छोटे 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 सेल्स के ग्रुप से बना होता है। ग्रुप ऑफ द सेल्स को अब हम क्या कहते हैं, हम टिश्यू कहते हैं बेसिकली। ओके, आपको आई होप समझ आया होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, कुछ सेल्स की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के बारे में जानते हैं। देखिए, सेल जो सबसे डिस्कवर्ड की थी, अभी मैंने आपको बताया है, ये डिस्कवर्ड की थी रॉबर्ट हुक ने 1665 में। किसके? In the cell of cork slice with the help of primitive microscope. अब जो ल्यूवेन हॉक है ना, इन्होंने पहली लिविंग सेल डिस्कवर्ड की थी। इन्होंने जो सेल डिस्कवर्ड की थी that was not a living, it was a dead cell. अगर कभी पूछा जाए कि जो ल्यूवेन हॉक है उन्होंने कैसी सेल डिस्कवर्ड की थी, तो आप बताइएगा free living cell in a pond water. अब कभी क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि जो न्यूक्लियस है वो किसने डिस्कवर किया था, तो न्यूक्लियस डिस्कवर किया था रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में। 1839 में क्या हुआ था कि जो प्रोटोप्लाज्म है ना, इसकी डिस्कवरी हुई थी। अब मैं बताती हूँ प्रोटोप्लाज्म क्या होता है। देखिए बेसिकली ये है एक सेल, ये इसका न्यूक्लियस है। इसके सराउंडिंग में काफ़ी सारा वाटरी टाइप लिक्विड होता है जिसमें काफ़ी सारे सेल ऑर्गेनेल्स रहते हैं। तो जो लिक्विड पार्ट है यही क्या है हमारा प्रोटोप्लाज्म। ओके, देखो the cell theory that the plant and animals are composed of cell and cell is a basic unit of life. देखिए बेसिक यूनिट क्यों कहते हैं, क्योंकि सेल से छोटा कुछ है ही नहीं। सबसे जो माइन्यूट है that is a cell. Cell से थोड़ा कुछ बड़ा होगा then is called the tissue. Tissue से कुछ बड़ा होगा then it's called the organ. Organ से बड़ा ऑर्गन सिस्टम, एंड ये सब कॉन्स्टिट्यूट करके बनाते हैं एक ऑर्गेनिज्म। आई होप आपको समझ आया होगा। अब क्वेश्चन ये आ सकता है कि सेल थ्योरी किसने दी थी, तो सेल थ्योरी दी थी टू बायोलॉजिस्ट, इसका एक है स्लेडन, एक है स्वान। अब बेसिकली इसको फर्दर एक्सप्लेन किसने किया था, दैट इज अ विर्को 1885 में। इन्होंने ये थ्योरी दी थी कि जो सेल है ये प्री एग्जिस्टिंग सेल से मिलती है। मतलब इसका क्या है, अगर कोई भी नई सेल है तो बेसिकली वो अचानक से कहीं से नहीं आएगी, प्री एग्जिस्टिंग सेल से आएगी। अब देखिए मैं बताती हूँ, जो पहले सेल्स नहीं हुआ करती थी तो बेसिकली काफ़ी सारा ऑर्गेनिक मैटर एक साइड से डिपॉजिट होगा, देन इसने सारा मिलके एक सेल बनाई होगी। ये हमारी मान लो फर्स्ट सेल है। देन ये डिवाइड हुई, इसने दो सेल्स बनाई, फिर ये फर्दर डिवाइड हुई, इसने तीन चार सेल्स बनाई। तो बेसिकली ये, ये कहना चाह रहे हैं सेल थ्योरी में कि जो भी नई सेल बन रही है वो प्री एग्जिस्टिंग सेल से बन रही है। ओके, ये कोई अपने आप अलग से नहीं बन रहा कि एक सेल ये है तो एक सेल ये अपने आप बन रहा है, नहीं, एक से दूसरी बन रही है, दो से फिर आगे कंटिन्यू बनती चली जाएँगी। ओके, देखिए अब क्या होता है, द इन्वेंशन। अब देखो जो माइक्रोस्कोप है वो एडवांस होते हैं और सारी चीज़ें बढ़ती हैं, तो फिर बेसिकली क्या पता चलता है, discovery that the microscopic world. जो माइक्रोस्कोपिक वर्ल्ड है बेसिकली हमें उसके बारे में पता चलता है, क्योंकि ये नेकेड आई से दिखती नहीं है। जिस तरह अच्छा माइक्रोस्कोप होगा हमें ये उतनी अच्छे से दिखेंगे और हम उतना अच्छा डिस्कवर कर पाएँगे।
अब द होल ऑर्गेनिज्म बेसिकली अब क्या पता चला जो सिंगल सेल है भी constitute the whole organism as an amoeba. ये बेसिकली क्या है, it was a single cell but ये एक्ट करता है एज अ ऑर्गेनिज्म। ये बेसिकली ये नहीं करता कि एक अमीबा की जो सेल है वो काफ़ी सारे टिश्यू बनाई देन सिस्टम बनेगा देन अमीबा, नो, ये बेसिकली एक सेल है जो एक्ट करता है एज अ ऑर्गेनिज्म। इसको कहते हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। क्या कहते हैं इसको? Unicellular organism. Okay, unicellular organism में क्या क्या आ सकता है? क्लेमाइडोमोनास हो गया, पैरामीशियम होता है, ये बेसिकली स्लीपर शेप का होता है, ये कुछ इस टाइप का होता है ना, रफली स्लीपर शेप का होता है। मैंने एग्जैक्टली ड्रॉ नहीं कर पाई हूँ। अब देखिए bacteria, these organism are called the unicellular. Unicellular क्यों? क्योंकि इनकी एक ही सेल है जो एक ऑर्गेनिज्म के जैसे वर्क कर रही है, फंक्शन कर रही है। ओके, अब देखिए मल्टी सेलुलर में क्या होता है, on the other hand many cells group together in a single body. ये एक छोटी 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 काफ़ी सारी सेल्स हैं, ठीक है। इन्होंने क्या किया, एक पूरा अच्छे से ग्रुप बना के एक क्या बना लिया है इन्होंने, एक बॉडी बना ली है। और ये क्या कर रही है, फंक्शन कर रही है। ये फंक्शन, ये बॉडी किसकी है, ग्रुप ऑफ सेल्स की है। ये सारी सेल्स बन के इन्होंने एक बॉडी बना ली है, that is a body part in a multi cellular organism. अब देखिए मैं आपको समझाती हूँ, जैसे काफ़ी सारी सेल्स हैं, ये एक सेल है, काफ़ी सारी मिलके इन्होंने क्या कर लिया, टिश्यू का निर्माण कर लिया, ठीक है। टिश्यू काफ़ी सारे मिलके इन्होंने क्या कर लिया, एक ऑर्गन बना लिया, ठीक है। ऑर्गन ने सारे मिलके क्या कर लिया, एक ऑर्गन सिस्टम बना लिया, ठीक है। और ये पूरा सब मिलके क्या बन गया, इंडिविजुअल एक ऑर्गेनिज्म बन गया। Okay, can we find out the name of the some unicellular organism? Yes we can. जैसे कि हो गया माइकोप्लाज्मा हो गया, बैक्टीरिया हो गया, ऊपर देखा हमने पैरामीशियम हो गया, और देखा जाए तो क्या अमीबा हो गया। देखिए माइकोप्लाज्मा है ना, इसको हम पी पी एल ओ बी कहते हैं, या याद रखिएगा। कभी माइकोप्लाज्मा की जगह पी पी एल ओ भी आ जाता है तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, ये माइकोप्लाज्मा ही है, ठीक है। एवरी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म, एक minute, has come from a single cell. देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि एक सेल से काफ़ी सारी चीज़ें बनती हैं, तो इसमें भी बस यही बताया गया है। अब देखिए डिफरेंट शेप्स की सेल्स हैं, ठीक है।
ये एक मसल सेल है, ठीक है, ये ब्लड सेल है। ब्लड सेल्स में क्या-क्या हो सकता है? ब्लड सेल में जैसे मान लो ये हुआ आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स वगैरह। ये एक नर्व सेल है, ये ब्रेन में है, ये ब्रेन में होती है। ये ओवा हो गया, स्पर्म हो गया, दोनों मिलके क्या बनाएंगे? एक ऑर्गेनिज्म बनाएंगे। ये एक फैट सेल है। Hope you got it. अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, the shape and size of the cell is related to the specific function they perform. Some cells like amoeba have changed the shape. अब बेसिकली क्या होता है, हम जैसे परफॉर्म करते हैं, जैसे आरबीसी है, आरबीसी का एक स्पेसिफिक शेप होता है, ये यहाँ पे ड्रॉ नहीं कर पाए। बेसिकली थोड़ा सा इसके जो बल्ज ये होते हैं ना, थोड़े से उभरे होते हैं और बीच में डिप्रेशन टाइप का होता है। अब जैसे यहाँ पे मैंने दिखाया आपको नर्व सेल, इसका एक स्पेसिफिक शेप है, इसके अलावा ये आपको किसी और शेप में नहीं दिखेगी, ठीक है। जैसे ये बोन सेल है, इसका यही शेप होता है, ओवम ऐसे मिलेंगे, स्मूथ मसल सेल्स। बट क्या होता है, अमीबा लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, इनका कोई शेप नहीं हो सकता है। ये सो कॉल्ड ऐसे भी हो सकते हैं, ये ऐसे भी हो सकते हैं, ये ऐसे भी हो सकते हैं, इनका कोई परफेक्ट शेप नहीं हो सकता। बस यही बात चल रही है। In some cases the cell should be more less fixed and peculiar, ठीक है, जिस टाइप से नर्व सेल की हमने भी बात की। Each living cell has a capacity to perform certain function, these are characteristic of the living. अब देखिए, हर एक जो सेल होती है बेसिकली क्या करेगी, डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स होती हैं, ठीक है, नॉट हर एक cell, different types of cells होती हैं, इनके डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आरबीसी ले लो, है तो ये एक सेल ही, ये क्या करेगी, ये ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड को ट्रांसपोर्ट करेगी। डब्ल्यूबीसी क्या करेगी, ये हमें प्रोटेक्ट करेगी। नर्व सेल क्या करेगी, ये कमांड एंड स्टिमुलस को मैनेज करेगी। Okay, then how does a cell living perform the basic function? We know that division of labor, इसको हम डिवीजन ऑफ लेबर भी कहते हैं कि अलग-अलग टाइप की सेल अलग-अलग फंक्शन कर रही है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। अब देखो एक इसका एग्जांपल मैं और देती हूँ, जैसे कोई ह्यूमन है, इसका हार्ट अलग काम करता है, क्या करता है, ब्लड पंप करेगा, ओके, ब्लड पंप करेगा। ब्रेन क्या करेगा, ब्रेन कमांड करेगा, एंड ब्रेन अगर कमांड करेगा देन इसके अलावा हम क्या करेंगे, एक्सक्रीटरी किडनी, ये क्या करेगा, एक्सक्रीशन का काम करेगी। लंग्स क्या करेंगे, रेस्पिरेशन का काम करेंगे। ये बेसिकली क्या हो गया, ये हो गया हमारा डिवीजन ऑफ लेबर कि हर ऑर्गन अलग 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 अपना काम कर रहा है और सब मिलके एक बेसिक फंक्शन ह्यूमन को चला रहे हैं, जैसे heart to pump blood, stomach को डाइजेशन करना है। Similarly division of labour also seen within a cell, single cell. Each cell has a certain specific component. अब देखिए एक और बात बताती हूँ, ये हो गई सेल, ये इसका न्यूक्लियस हो गया, ये राइबोसोम हो गया, ये माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, ये प्लास्टिड मान लीजिए आप, और ये मान लीजिए वैक्यूल हो गया, ठीक है, और ये मान लो माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया। अब न्यूक्लियस क्या करेगा, ये कमांड करेगा सेल को, माइटोकॉन्ड्रिया क्या करेगा, एटीपी सिंथेसिस करेगा, जिसको क्या कहते हैं हम and power house of the cell, ठीक है। राइबोसोम क्या करेगा, प्रोटीन सिंथेसिस करेगा। ये भी तो एक डिवीजन ऑफ लेबर हो गया कि सेल के अंदर ही अलग-अलग ऑर्गेनेल्स अलग-अलग काम कर रहे हैं, ठीक है। Alright, each kind of cell performs special function, making a new material of the cell clear on the able to life perform. These organelles together constitute the basic unit called the cell. It is inter-, interestingly that cell is found to have some organelle, no other matter function or reason they are found. अब देखिए, what is cell, cell made up of? What is the structural organization of cell? हम ये बात करते हैं। तो बेसिकली देखिए सेल्स क्या होती है, some across feature in almost every plasma, that's the plasma membrane, nucleus and cytoplasm. जैसे मैंने अभी आपको बताया सेल बेसिकली क्या है, ये है हमारी सेल, ये क्या हो गई हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गई, ये हमारा न्यूक्लियस हो गया, एंड ये जो हो गया ये क्या हो गया हमारा साइटोप्लाज्म हो गया। समझ आ रहा होगा। All activities inside the cell, interaction of cell within the environment, और ये सब मिलके एनवायरनमेंट के साथ बिहेव करके अपना एक स्ट्रक्चर बनाती हैं। गई प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन। अब ये समझाते हैं ये क्या होता है। ये हो गई सेल, ये हो गया इसका न्यूक्लियस और ये काफ़ी सा ये साइटोप्लाज्म और ये का उसके ऑर्गेनेल्स। अब देखिए ये हुई हमारी सेल मेम्ब्रेन। ये क्या करेगी, ये आउटसाइड के एनवायरनमेंट से प्रोटेक्ट करेगी सेल को। ऑलराइट, देखिए separate the content cell from external environment. The plasma membrane allow to permit the entry and exit some of the material out of the cell. ठीक है, therefore it is called the selectively permeable membrane. अब देखिए सेलेक्टिवली परमिएबल का मतलब बताती हूँ। अब ये सेल वॉल है, यहाँ से हर कोई तो आ जा नहीं सकता। क्यों नहीं आ सकता? ये सेलेक्टिवली परमिएबल है। कौन आ सकता है? एच टू आ गया फॉर एग्जाम्पल, फूड न्यूट्रिशन आ गया। अगर हर कोई आ गया, फॉर एग्जाम्पल कोई फॉरेन पार्टिकल आ गया और सेल को इन्फेक्ट कर दिया, ये तो डेंजरस है सेल के लिए, इसलिए ये सेलेक्टिवली परमिएबल है। ये सिर्फ कुछ कुछ चीज़ों को ही अंदर परमिट करती है जो कि सेल के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं।
Just like our water forces. अब देखिए some substance like carbon dioxide हो गया, ऑक्सीजन हो गया, across a cell membrane is called the diffusion. देखिए डिफ्यूजन बेसिकली क्या होता है, ये हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन को जाता है। फॉर एग्जांपल मान लो ये है सेल, इसमें ऑक्सीजन की कमी है पर ऑक्सीजन काफ़ी है, तो क्या करेगा, ऑक्सीजन मूव करेगा। बट अब मान लो जैसे सी ओ टू ज़्यादा है यहाँ, बाहर सी ओ टू कम है, तो ये क्या करेगा यहाँ से, ये डिफ्यूजन क्या हुआ, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करना, ये हुआ हमारा diffusion. We have studied the process diffusion in earlier chapter. We have saw the spontaneous movement of the substrate from region of higher concentration to the region of where concentration is low. अभी जैसे मैंने आपको बताया, अब जैसे फॉर एग्जांपल इसमें मैंने बताया था आपको जैसे इस प्रकार से इसमें वही दिया है। फॉर एग्जांपल कोई सेल है बॉडी की, अब जैसे इसमें सी ओ टू ज़्यादा है और यहाँ सी ओ टू कम है, तो डिफ्यूजन होके ये कहाँ जाएगा, सी ओ टू हाई से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ, और वहीं ओ टू यहाँ कम है और ओ टू यहाँ ज़्यादा है, तो ये हायर टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करेगा। ये सारा इसमें लिखा हुआ है। देखिए diffusion play an important role in the gaseous exchange between cells as well as the cell and its external environment. And ये water obey the this law of diffusion. The movement of water molecule through such selective mem- membrane is called osmosis. अब मैं समझाती हूँ ऑस्मोसिस क्या होता है। चलिए जानते हैं ऑस्मोसिस के बारे में। Movement of water across the plasma membrane is also affected by the movement of substance dissolved in water. Thus, osmosis is the passage of water from the region of the higher water concentration to a semi selectively permeable membrane to the region of lower water concentration. ऐसे तो आपको समझ नहीं आएगा, मैं समझाती हूँ। बेसिकली क्या है, मान लो ये सेल है, इसका न्यूक्लियस हो गया, इस पे वाटर का क्या कंटेंट बहुत ज़्यादा हाई है और वाटर कंटेंट बाहर लो है, तो बेसिकली इसमें क्या है, वाटर मूव करेगा हायर कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ, तो पानी बाहर निकलने लग जाएगा। और वहीं अगर देखा जाए, अगर ये सेल है, यहाँ पे पानी की कमी है, ठीक है, और यहाँ पानी बहुत ज़्यादा है, तो पानी इनसाइड मूव करने लग जाएगा, सेल फ्लैसिड हो जाएगी, फूल जाएगी, और यहाँ सेल कैसी हो जाएगी, श्रिंक हो जाएगी। बेसिकली यही लिखा हुआ है। अब इसके कुछ मूवमेंट्स हैं वो भी मैं आपको बताती हूँ। कुछ सॉल्यूशन के टाइप्स हैं, जैसे कि ये है हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। इसमें क्या है, medium surrounding the cell higher water concentration than the cell, ठीक है, इज़ वेरी डाइल्यूट। अब देखो इसका मतलब क्या है, हाइपरटोनिक सॉल्यूशंस क्या होते हैं। देखो ये सेल, यहाँ पानी क्या है, कम है, यहाँ पानी ज़्यादा है, तो पानी कैसे मूव करेगा आप बताइए मुझे? हायर टू लो कॉन्सेंट्रेशन, तो पानी इस साइड मूव करने लग जाएगा, तो सेल क्या हो जाएगी? फूल जाएगी, फ्लेसिड हो जाएगी। ये कैसे हो गए? हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, जो वाटर का इनफ्लो सेल में बढ़ा देते हैं। अब आते हैं हम आइसोटोनिक सॉल्यूशन के बारे में। ये क्या होते हैं देखिए मैं बताती हूँ। ये है सेल, इसमें पानी सेम है, यहाँ पे पानी सेम है, तो ना पानी यहाँ जाएगा ना पानी अंदर आएगा, एक बैलेंस रहेगा। तो बेसिकली ये क्या हो गया? आइसोटोनिक सॉल्यूशन। इसमें ना सेल फूलेगी और ना ही सेल पिचकेगी, जैसी है रिमेन वैसी ही रहेगी। ओके, अब आते हैं हाइपरटोनिक सॉल्यूशंस। ये क्या होते हैं देखिए, हम्म, ये है सेल हमारी, यहाँ पानी ज़्यादा है और यहाँ पे पानी की कमी है, तो वाटर कैसे मूव करेगा? Higher concentration to lower concentration, तो जो हमारी सेल है वो पिचक जाएगी। ये होते हैं हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, जिसमें सॉल्यूट ज़्यादा होता है। फॉर एग्जाम्पल जिसमें पानी कम होगा और ये कॉन्सेंट्रेटेड रहेंगे और इसमें सॉल्यूट की मात्रा ज़्यादा होगी। Again, the water crosses the cell membrane in the both direction, but this time water move or leave the cell then the enter it, then its shell will shrink. ये मैंने आपको बताया। Osmosis is a special case of diffusion through the selectively permeable membrane. Okay, unicellular fresh water organism and most plant cells can gain water through the osmosis. अब देखिए प्लांट हमारे जैसे पानी तो पिएगा नहीं, ठीक है। अब जैसे छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स रहते हैं जो बिल्कुल माइक्रोस्कोपिक होते हैं, वो तो समुद्र या पानी में फ्रेश वाटर में रहते हैं तो वो तो पानी पिएंगे नहीं, तो पानी कैसे करते हैं? तो वो ऑस्मोसिस के थ्रू जाते हैं। अब जैसे ये प्लांट है, मान लो इसकी ये रूट है, ये तो पानी पिएगा नहीं ना कि पानी आया और उसने पी लिया, नहीं, और ये वाटर है, तो बेसिकली क्या जाएगा, ये जो वाटर है ग्राउंड वाटर, ये हाई कौन हायर में है और यहाँ प्लांट की जो रूट्स है यहाँ पे कम है, तो ये ऑस्मोसिस के थ्रू प्लांट रूट में जाएगा और पानी धीरे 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 ऊपर तक पहुंचने लग जाएगा with the process of diffusion और osmosis. Okay, that's diffusion is important in exchange the gases and water in the life of the cell. हाँ, बेसिकली सेल की फंक्शन के लिए डिफ्यूजन ज़रूरी है, तभी तो मिनरल्स आएंगे जाएंगे, सेल का जो वाटर कंटेंट है वो एक मेंटेन रहेगा। Basically addition of this the cell also obtain the nutrition from the environment, जैसे मैंने आपको बताया। Different molecule move in and out of the cell through the type of transportation requiring using of energy. हाँ देखिए, कभी-कभी जैसे मान लीजिए हमें कुछ बाहर भेजना है सेल से, एनर्जी का मतलब यहाँ पे है एटीपी से, बेसिकली इसमें क्या लगता है, क्योंकि ये सिलेक्टिवली परमिएबल है, ये हर किसी को अलाउ करना नहीं है, करती नहीं है आने जाने के लिए, बट हमें इसको भेजना है तो इसके लिए सेल क्या करेगी, एनर्जी मतलब खर्च करेगी। तो ए टी पी ये करेंसी है, एडिनो ट्राइफॉस्फेट ये करेंसी है एनर्जी की यहाँ, ठीक है। The plasma membrane is flexible and made up of organic molecule, lipid and protein. अब जैसे क्वेश्चन आ जाए कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन किससे बनी है, तो ये लिपिड से बनी है, प्रोटीन से बनी है। ध्यान से याद रखना, किससे बनी है ये, लिपिड से बनी है, प्रोटीन से बनी है। However, we can observe that the, uh, structure of the plasma membrane only through the electronic microscope. और हम अब देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन से नहीं से तो नहीं दिखेगी, किससे दिखेगी ये, बेसिकली दिखेगी हमें माइक्रोस्कोप से। The flexibility of the cell membrane also enables to engulf the food and such material the external environment, the process known as endocytosis. अब देखो endocytosis बताती हूँ। अमीबा आप जानते ही हैं, अब ये हमारे जैसा मुँह तो होता नहीं उसको कि वो खाना खा लेगा, तो बेसिकली क्या होगा, जैसे मान लो ये अमीबा है, ठीक है, ये फूड पार्टिकल है, तो ये तो नहीं मुँह खोलेगा और इसको खा लेगा, नहीं, ये बेसिकली क्या करेगा, इसके आसपास अपना आना चालू कर देगा, ठीक है, इसको घेरना चालू कर देगा अपने पूरा, है ना। और अगले इसमें ये क्या कर लेगा, ये उसका न्यूक्लियस और ये अपना फूड पार्टिकल, इसने क्या कर लिया, एनगल्फ कर लिया, इसको कहते हैं endocytosis. Okay, amoeba acquire its food through such process. इसके आगे का हम नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करेंगे। Thank you so much, please follow and subscribe our channel.